नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका MPPSC Utkarsh चैनल पर। और आज चौथा दिन है कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के बाहर हम आए हैं ऐसे कैंडिडेट से मिलने जिनका इंटरव्यू हुआ है, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा हम सूचना दे पाए, लाभ पहुंचा पाए। तो आइए एक एक करके कैंडिडेट से मिलते हैं। नमस्कार विद्यार्थियों, रेशु जैन मैम हमारे साथ हैं और अच्छी बात यह है कि उत्कर्ष के मॉक इंटरव्यू जो हमने ऑर्गेनाइज किए थे उसमें भी मैम ने अपना मॉक इंटरव्यू दिया था। तो पहला जो क्वेश्चन है हमारा वहीं से होगा कि क्या क्या आपको बेनिफिट इससे मिला है मैम?
अ, मैं सर्वप्रथम बताना चाहूँगी कि जैसे उत्कर्ष में मेरे नाम से पूछा था अर्थ क्या है, तो इधर भी मेरे नाम से शुद्ध आत्मा क्या है, आत्मा क्या है, और जैन दर्शन के जो सिद्धांत पूछे गए थे मुझसे बहुत सारे क्वेश्चन किए, तो मेरे लगभग तो फोर्टी परसेंट क्वेश्चन उत्कर्ष का जो दो मॉक दिए मैंने उसमें से रहा, तो मुझे ये बेनिफिट मिला।
तो ओवरऑल बेनिफिट मिला है उत्कर्ष से। चलिए, हमें जानकर बहुत खुशी हुई कि हम जिस दिशा में कार्य कर रहे हैं वो छात्रों को लाभ पहुंचा रहा है। तो आपके इंटरव्यू के अनुभव पर आते हैं मैम, कौन सा बोर्ड आपको मिला था?
अ, सर मुझे रैकवार सर का बोर्ड मिला था।
तो किस तरीके के क्वेश्चन थे यहाँ पे आते हैं और डेफ से क्या क्या क्वेश्चन आपके कवर किए गए मैम?
अ, जैसे स्टार्टिंग में नाम पूछा, रोल नंबर पूछा, पिताजी क्या करते हैं वो पूछा, फिर उसके बाद उन्होंने कहा खेजड़ी क्या है, अभी चर्चा में क्यों है, तो ये था। फिर उसके बाद एक केस स्टडी भी लास्ट में हुई मेरे से, और बीच में मुझसे जैन दर्शन के भी सिद्धांत पूछे गए कौन से हैं, और केस लॉन्च क्या होता है, और करंट अफेयर, और अभी पर्यावरण संबंधी एक उन्होंने पूछा कौन सा मूवमेंट है, एक आंदोलन चला है विश्व स्तर पर, तो मैंने चिपको आंदोलन का जो कि नाम लिया। फिर उनमें महिला कौन सी रही हैं, तो मैंने उनका नाम बताया गौरी शंकर। फिर उसके बाद और भी प्रश्न थे।
आपकी स्कूलिंग या ग्रेजुएशन से कोई क्वेश्चन आपसे किया गया?
और नहीं, मेरा ग्रेजुएशन और स्कूलिंग से कोई गए, हाँ ग्रेजुएशन से कंप्यूटर से पूछा था आईओटी क्या है, और एक ही क्वेश्चन था। स्मार्ट होम भी पूछा था।
जी, आपकी हॉबीज से क्वेश्चंस?
हॉबीज से सिर्फ नाम पूछा था, आपकी हॉबी क्या है, उसके अलावा कुछ नहीं।
करंट अफेयर का थोड़ा और डिटेल में बताइए मैम कि किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए।
मुझसे करंट अफेयर का कुछ नहीं पूछा, बस खेजड़ी का पूछा। फिर उन्होंने कहा कि सलमान खान बहुत चर्चे चर्चा में रहे हैं, इसके लिए आप जानती हैं क्या, तो ये था। और करंट अफेयर से मेरे से ज़्यादा नहीं हुए।
करंट अफेयर से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं हुए। तो ओवरऑल कितने मिनट आपका ये पूरा इंटरव्यू चला था मैम?
मेरा इंटरव्यू चला है लगभग बारह से पंद्रह मिनट के बीच।
बारह से पंद्रह मिनट के बीच में आपका ये पूरा इंटरव्यू चला है। तो कभी ऐसा सिचुएशन इस पूरे सेशन के दौरान आया कि प्रेशर बनाने का कोशिश किया गया हो?
रैकवार सर की बोर्ड में तो मुझे एक भी बार नहीं लगा कि प्रेशर बनाया हूँ, बिल्कुल एकदम लाइट माहौल था, बिल्कुल डर भी नहीं लगा, ऐसा घर जैसा माहौल लग रहा था, कोई दिक्कत नहीं हुई।
चलिए, तो आ, क्या कैंडिडेट के लिए जिनका इंटरव्यू है क्या सलाह आप उनको देना चाहेंगे?
मैं तो यही सलाह देना चाहूँगी कि ज़्यादा ना पढ़ें, जिस दिन आप जा रहे हैं उस दिन की न्यूज़ पढ़ लें और दो तीन दिन पहले जो कुछ हाईलाइट हो न्यूज़ वो पढ़ लें और डेप्थ से भी, डेप्थ तो सभी तैयार करते हैं तो डेप्थ से भी पढ़ें और इसके अलावा जो अपन ने जनरल स्टडी में पढ़ा है वो देख लें, बस नॉर्मल।
तो मैम की सलाह को ध्यान रखिएगा और हम आशा करते हैं मैम कि आपका चयन हो और उत्कर्ष क्लासेस की ओर से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार विद्यार्थियों, हमारे साथ हैं रागेंद्र मिश्रा जी और आज फिर से हम आ गए हैं MPPSC लोक सेवा आयोग के बाहर। और कैसा रहा रागेंद्र मिश्रा जी का अनुभव, आइए जानते हैं। ओवरऑल इंटरव्यू सर कैसा रहा?
अच्छा था इंटरव्यू, श्री रैकवार सर का बोर्ड था, उनने अच्छे क्वेश्चन पूछे, मतलब एकदम अंदर का माहौल काफ़ी अच्छा था, ऐसा कोई ऐसा प्रेशर नहीं था कि इंटरव्यू है तो वो करेंगे, काफ़ी अच्छा था।
काफ़ी अच्छा माहौल रहा। आप जब अंदर गए, एंट्री हुई आपकी, तो किस तरीके से क्वेश्चन की शुरुआत हुई, बैठने का आपसे कहा गया, कंफर्टेबल फील कराया गया, ऐसा कुछ थोड़ा इस बारे में बताइए।
पहले वही बोले कि आप बैठ जाइए अच्छे से, उसके बाद नाम के बारे में पूछे, रोल नंबर पूछे, आ, उसके बाद फिर रैकवार सर ने ही मेरे से कुछ क्वेश्चन किए थे, जो जैसे राजनीति जो मध्य प्रदेश में राज्यसभा से रिलेटेड जो सीटें हैं उनके बारे में क्वेश्चन पूछा था। उसके बाद फिर उन्होंने सेना का सर्वोच्च सम्मान कौन सा है, अभी लास्ट में किन को मिला है, ये सर ने पूछा था। आ, उसके बाद सेकंड मेंबर ने मेरे से पूछा था क्रिकेट के बारे में कि आपकी हॉबी क्रिकेट है तो वर्तमान में कोच कौन है, इससे पहले कौन कोच थे, उनको क्या बोलते थे। आ, फिर एक सर थे, उन्होंने पूछा कि तुमको इस स्कूल शिक्षा विभाग में एडी बना देते हैं तो उसमें जो पाठ्यक्रम होता है उसमें क्या बेहतर चीज़ें करोगे, उसमें से क्या हटाओगे, ऐसे क्वेश्चन पूछे गए।
जी, ध्यान दीजिएगा, सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर कि अगर आपको किसी विभाग में कोई पद दे दिया जाता है तो किस तरीके से क्या बदलाव आपने सोचे हैं या क्या आप करेंगे, तो इसके लिए भी प्रिपेयर रहें। मिश्रा सर, व्यूवर्स को ये बताएं कि डेफ फॉर्म से किस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे गए?
डैप से तो पहला क्वेश्चन जैसे नाम पूछा गया, नॉर्मल रोल नंबर पूछा गया। उसके बाद से जैसे मेरा यूजीसी नेट है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे, जैसे मध्य प्रदेश में जो भी है कि राज्यसभा मेंबर कैसे बनते हैं, कौन सी प्रणाली है, ये चीज़ें ऐसे कुछ पूछी गई थी।
जी,
इंटरनेशनल रिलेशन जैसे अमेरिका चुनाव के बारे में पूछा गया था, क्या प्रोसेस है, तो ऐसे क्वेश्चन डैप से पूछे।
मिश्रा सर, आपकी स्कूलिंग या फिर आपके ग्रेजुएशन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा गया?
नहीं, ग्रेजुएशन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं था, पोस्ट ग्रेजुएशन का था, पॉलिटिकल साइंस है तो उससे पूछा गया।
करंट अफेयर से क्या पोर्शन कवर किए गए सर?
करंट अफेयर से जैसे हाँ भारत रत्न के बारे में पूछा गया था, कितने लोगों को दिया गया है, नाम बताइए उनके। आ, उसके बाद अमेरिका चुनाव था, ये दो क्वेश्चन पूछे गए। फिर
आपकी हॉबी से रिलेटेड ऐसा कोई क्वेश्चन आपको याद आ?
हॉबी से क्रिकेट के बारे में ही पूछा गया था कि कब उत्पत्ति हुई है, किस देश में हुई है। आ, कोच के बारे में पूछा गया, वर्तमान कोच कौन है, इससे पहले कौन था कोच।
वो लगभग कितना समय ये इंटरव्यू आपका चला है सर?
लगभग पंद्रह से बीस मिनट।
पंद्रह से बीस मिनट आपका ये इंटरव्यू चला है। तो इस पूरे सेशन में आपको ऐसे कुछ पॉइंट्स मिले होंगे जो आप बताना चाहते हैं भावी उन लोगों को जिनका इंटरव्यू आने वाले समय में है, तो कुछ सलाह आपकी ओर से?
बिल्कुल, मेरा यही कहना है कि मतलब सामान्य चीज़ें ही पूछी जा रही हैं, बहुत डेप्थ चीज़ों में मत जाएं, करंट तैयार रखें, जो भी मुद्दे हैं जैसे अमेरिका चुनाव है, इजराइल फिलिस्तीन का विवाद है, या जो भी देश में चल रहा है उनको तैयार रखें, और प्रेशराइज बिल्कुल मत हो, अंदर अच्छे से रहें, बिल्कुल चिल होके रहें, ज़्यादा कुछ नहीं, यही है। बाकी सबको शुभकामनाएं।
चलिए, तो उत्कर्ष क्लासेस की ओर से मिश्रा सर आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। हम आशा करते हैं आप एक पद पर चयनित हों। नमस्कार विद्यार्थियों, हमारे साथ है राहुल पाठक जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है MPPSC Utkarsh चैनल पर। और राहुल पाठक जी के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा, इनका तीसरा इंटरव्यू था और उत्कर्ष के मॉक इंटरव्यू जो हमने कंडक्ट करवाए थे उसमें भी राहुल पाठक जी ने आकर अपना मॉक इंटरव्यू दिया था। तो शुरुआत वहीं से करते हैं। कैसा आपका अनुभव रहा था मॉक इंटरव्यू देते समय, और क्या रियल में जब आपने इंटरव्यू दिया है उससे आपको कोई लाभ मिला है?
जी, निश्चित रूप से अभ्यास करने से लाभ मिलता है। जो उत्कर्ष में जिस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते थे, आपका जिला हो गया, आपका हॉबी हो गया, सब्जेक्ट हो गया, तो इसी तरीके के क्वेश्चन थे सिमिलर लगभग। कुछ स्कीम्स के लेकर क्वेश्चन थे, साथ ही साथ जो करंट अफेयर्स है उस पर बेस्ड क्वेश्चन थे, बुंदेलखंड की क्या समस्याएं हैं, स्वरोजगार योजना क्या है, साथ ही साथ दो हज़ार सोलह से मैंने ग्रेजुएशन किया था लास्ट, तो उस समय से क्या कर रहे थे और संस्कार क्या होते हैं, इस तरह के क्वेश्चन थे।
पाठक सर, यहाँ से शुरुआत करते हैं कि आपको बोर्ड कौन सा मिला था?
मुझे सर महिला सर का बोर्ड मिला था।
मेहरा सर का बोर्ड मिला था। मेहरा सर के बोर्ड में चार पैनलिस्ट मेहरा सर के अलावा मेहरा सर को मिलाकर बैठ रहे हैं, तो टोटल चार बोर्ड मेंबर वहाँ पर रहे होंगे। तो आ, कैसे आज तीन ही लोग बैठे थे, ठीक है।
आज तीन
तो मेहरा सर के अलावा दो लोग और बैठे थे। तो हम ऐसे शुरुआत करते हैं कि डेफ फॉर्म से क्या क्या प्रश्न कवर किए गए सर?
डेप से जो पहला क्वेश्चन तो सर का थोड़ा अलग था, संस्कार को लेकर था, जो कि मैं मतलब पंडित हूँ तो इस पर शायद हो सकता है उस वजह से कि आपको जानकारी है कि नहीं है।
जी।
आ, इसके अलावा स्कूल से किस स्कूल से पढ़े हैं तो उस पर तो क्वेश्चन नहीं था, लेकिन उन्होंने जनरल पूछा था किस स्कूल से पढ़े हैं, ये सब चीज़ें, और सोलह से क्या कर रहे हैं, और आप आपको फैमिली पर आपका ज़िम्मेदारी नहीं है क्या, आप केवल पढ़ रहे हैं, इस तरीके से। साथ ही साथ जो बुंदेलखंड है तो वो क्यों पिछड़ा है, उसके लिए सरकार क्या स्कीम्स लेकर आ रही है। इसके अलावा जो दूसरे सर थे उन्होंने स्कीम्स को लेकर कुछ क्वेश्चन पूछे, जैसे कि वात्सल्य योजना क्या है, मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना क्या है, और अभी उन्होंने एक करंट का पूछा था कि दिवाली मना जा, मनाई जा रही है उत्तराखंड और हिमाचल में, तो वो अलग से दिवाली कैसे अलग है हमारे से, और थोड़ा सा संस्कृति बेस्ड क्वेश्चन, खरमास क्या होता है, इस तरीके से क्वेश्चन थे।
जी। आपकी हॉबीज से क्या क्या कवर किया गया सर, क्या पूछा गया?
अभी से मेरे से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा है।
करंट अफेयर्स में विशेष रूप से आपको क्या याद आ रहा है कि कैसे प्रश्न थे?
करंट अफेयर्स में किसी जो ज्वलंत मुद्दे हैं अभी उनसे तो एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया मेरे से, जैसे कि जातिगत जनगणना या यूसीसी या वन नेशन इलेक्शन, जो एनालिटिकल क्वेश्चन थे वो नहीं थे। नॉर्मल क्वेश्चन ही थे कि मैम ने पूछा था कि इंडियन जो सेना है, भारत की सेना, वो अभी एक अभ्यास कर रही है, तो उसमें एक आईआईटी इंदौर का कोई टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है, तो वो कौन सी इस्तेमाल की गई है, तो इस तरीके से क्वेश्चन थे। और सब्जेक्ट को लेकर, मैथ्स को लेकर पूछा था मैम ने कि मैथ्स में कौन सा पोर्शन अच्छा लगता है, और थोड़ा वो मैथ का डीप में चला गया था तो वो मैं नहीं बता पाया। इस तरह के क्वेश्चन थे।
सर, इंटरव्यू देते समय क्या आपको ऐसा लगा कि पैनल द्वारा दबाव बनाने की कोशिश की जा रही है, प्रेशर क्रिएट किया जा रहा है?
नहीं, पैनल बिहेवियर उनका अच्छा ही रहता है, माहौल अच्छा रहता है, वो आप किसी तरीके से दबाव डालने की कोशिश नहीं करते हैं, तो आसा, आसानी से कोई दिक्कत नहीं, आराम से दीजिए।
लगभग कितना समय आपका ये पूरा इंटरव्यू चला है सर?
लगभग बारह पंद्रह मिनट के आसपास।
बारह पंद्रह मिनट का जो आपका अंदर का अनुभव रहा है, तो व्यूवर्स को क्या सलाह आप देना चाहेंगे?
मैं यही सलाह देना चाहूँगा कि आप बिल्कुल शांत रहिए, क्योंकि हम जो मेहनत कर सकते हैं अपने डैफ और स्ट्रेटजी ही कर सकते हैं, बाकी रैंडम क्वेश्चंस कुछ भी आ सकते हैं, तो उस सिचुएशन में आपको शांत रहना है, और नहीं बनता तो सॉरी बोल दीजिए, क्योंकि फैक्चुअल क्वेश्चन यदि कोई पूछा जाएगा, आपको नहीं जानकारी है तो नहीं बता पाओगे। बाकी करंट अफेयर्स पढ़ लीजिए और अपना डैफ अच्छे से तैयार कीजिए।
बहुत बहुत शुभकामनाएं उत्कर्ष क्लासेस की ओर से, हम आशा करते हैं कि आपका चयन हो। धन्यवाद। नमस्कार विद्यार्थियों, शुभम जैन जी हमारे साथ है। बहुत बहुत स्वागत है आपका शुभम जैन जी। और जब हमारी चर्चा हुई तो शुभम जी ने हमें बताया कि वर्तमान में ये रायसेन डिस्ट्रिक्ट में पटवारी पद पर पोस्टेड हैं और शुभम जी का ये दूसरा पीएससी का इंटरव्यू है। तो आइए कैसा अनुभव रहा जानते हैं। तो कौन सा बोर्ड मिला था शुभम सर आपको?
अ, सर मेरा रायकवार सर का बोर्ड था।
रायकवार सर का बोर्ड मिला था। तो किस तरीके के क्वेश्चन थे, एकदम बेसिक से स्टार्ट करते हैं कि डेफ फॉर्म से क्या क्या प्रश्न आपसे पूछे गए?
अ, अंदर बहुत ही ज़्यादा लाइट माहौल था और एकदम कंफर्ट होने का भी उनने पूरा मौका दिया।
जी।
फिर डैप के अंतर्गत ही सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, अ, जिसमें सबसे पहले तो मेरा चूँकि रेवेन्यू डिपार्टमेंट है तो उसमें हायरार्की किस प्रकार से होती है उससे संबंधित क्वेश्चन था कि डिप्टी कलेक्टर के बाद चीफ सेक्रेटरी तक किस प्रकार से पहुंचा जाए, उसके पद सोपान क्या क्या होंगे। फिर करप्शन करप्शन से डील करने वाली संस्थाएं कौन कौन सी हैं स्टेट लेवल पे और सेंट्रल लेवल पे, यदि सेंट्रल का कर्मचारी कोई करप्शन करता है तो किस संस्था में व्यक्ति जाके शिकायत कर सकता है। फिर उसके पश्चात कुछ चूँकि मैं इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंजीनियरिंग है मेरी, तो इंडस्ट्री से संबंधित भी क्वेश्चन रहे, एकदम बेसिक बेसिक क्वेश्चन थे। फिर हॉबी से संबंधित कोई क्वेश्चन नहीं था, कोई क्वेश्चन नहीं था। उसके पश्चात थोड़ा सागर डिस्ट्रिक्ट से भी पूछा है, बाकी ज़्यादा देर नहीं चला है, दस से बारह मिनट में ही उन्होंने।
करंट अफेयर से कुछ याद आ रहा है आपको जो पूछा गया हो?
नहीं, करंट से तो कुछ भी नहीं पूछा। करंट
कोई सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन, सिचुएशन आपको दी गई हो?
ऐसा भी कोई क्वेश्चन नहीं पूछा। हाँ, भ्रष्टाचार सूचकांक से संबंधित क्वेश्चन जरूर था कि इसको डिसाइड कैसे करते हैं, भ्रष्टाचार सूचकांक में अंक कितने होते हैं, किसके आधार पर रैंकिंग दी जाती है, ये क्वेश्चन थे।
तो ये जो आपका 10 से 12 मिनट का पूरा इंटरव्यू रहा है, इसमें कुछ ऐसी सलाह आप व्यूवर्स को देना चाहेंगे जिससे लाभ होने?
बिल्कुल, जो भी अभ्यर्थी अभी इंटरव्यू में उपस्थित होने वाले हैं या आगे जिनके इंटरव्यू हैं, तो उनसे मैं यही कहूँगा कि आप लोग केवल अपने डेप पर आ, काम करना है आपको, और अंदर एकदम लाइट माहौल है, बिल्कुल शांत रह के वो केवल आपको देख रहे हैं कि आप कैसा बिहेव कर रहे हैं, प्रेशर तो नहीं ले रहे हैं। बाकी क्वेश्चन एकदम जनरल है, बहुत ही जनरल है, आपकी डेप से हैं, आपकी ग्रेजुएशन से हैं, और थोड़े से सब्जेक्टिव भी हैं, जो करंट अफेयर्स वगैरह भी प्रिपेयर करके रखना, क्योंकि मेरे से तो नहीं पूछे गए हैं, हो सकता है आपसे पूछे जाएं। बाकी बेस्ट ऑफ लक सभी के लिए। Thank you.
Utkarsh classes की ओर से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you.
नमस्कार विद्यार्थियों, हमारे साथ हैं स्वाति जी, और स्वाति जी बहुत बहुत स्वागत है आपका MPPSC Utkarsh चैनल पर। अभी जस्ट मैम का इंटरव्यू हुआ है और आप देख सकते हैं मेरे साथ स्वाति जी के पेरेंट्स भी है। तो काफ़ी अच्छा अनुभव होता है कि जब हम इंटरव्यू जैसी चीज़ देने जा रहे हैं, काफ़ी महत्वपूर्ण होती है हमारे लिए, तब हमारे साथ हमारे पेरेंट्स भी हो। तो आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं मैम, आपको भी सर मैम। कैसा आपका अनुभव रहा इस बारे में चर्चा करते हैं। तो यहाँ से शुरुआत करते हैं कि कौन सा बोर्ड मिला मैम आपको?
सर चंद्रशेखर रैकवार सर का वो था।
चंद्रशेखर रैकवार सर का बोर्ड था। तो किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे गए, डेव से क्या क्या क्वेश्चन मैम थे यहाँ पर?
वो डेप्थ से ज़्यादा कुछ नहीं था, जो नॉर्मल क्वेश्चंस थे और मेरी हॉबी पे बेस्ड ज़्यादा क्वेश्चंस थे।
हॉबी से किस तरीके के क्वेश्चन पूछे गए?
मेरा भजन गायन थी हॉबी, तो उससे ही रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं।
अच्छा, तो हॉबीज से रिलेटेड अगर आपने कोई हॉबी भरी है तो बिल्कुल उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, ये सभी को पता है। तो आपके गृह जिले से, होम डिस्ट्रिक्ट से कोई क्वेश्चन पूछा गया?
नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं।
ठीक है। स्कूलिंग या ग्रेजुएशन से कोई क्वेश्चन?
ग्रेजुएशन से नॉर्मल क्वेश्चंस थे, मैथ साइंस वाले, बस और कुछ भी नहीं था।
ठीक है, नॉर्मल क्वेश्चन ग्रेजुएशन से किए गए। करंट अफेयर में विशेष रूप से क्या कवर किया गया?
करंट में कुछ भी नहीं पूछा है।
तो लगभग स्वाति मैम आपका इंटरव्यू कितनी देर तक चला?
यही कोई पंद्रह से बीस मिनट।
ठीक है, तो 15 से 20 मिनट के इस पूरे सेशन में अलग अलग बोर्ड मेंबर्स ने क्या क्या क्वेश्चन आपसे किए, थोड़ा सा इस बारे में बताइए।
अ, मेरे नाम से रिलेटेड क्वेश्चन था, जैसे स्वातिक नक्षत्र है तो उसकी क्या विशेषता है, और इसके अलावा विधान परिषद क्या होती हैं, और फिर हॉबी थी तो हॉबी से भजन गायन था तो भजन गवाया और फिर उससे रिलेटेड क्वेश्चंस किए हैं।
भजन भी आपसे गवाया गया है। <laughs> चलिए, तो एक तरीके का प्रेशर क्रिएट करने के लिए इस तरीके की चीज़ें की जाती है। हम आशा करते हैं आपने बहुत आइडियल तरीके से इसको डील किया होगा। इस पूरे सेशन में आपको कोई ऐसी बात लग रही है या आपका जो अनुभव रहा है उस बारे में थोड़ा सा बताएं, ताकि जिनका इंटरव्यू आगे आने वाले कुछ दिनों में उनको लाभ मिल सके।
प्रेशर लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत बोर्ड बहुत सपोर्टिव है, बहुत नॉर्मल बात करते हैं तो, और सिर्फ अपने डेप को कवर कर लो और ज़्यादा कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। सॉरी भी बोलोगे तो कोई इशू नहीं है, बहुत वहाँ पे काम माहौल है।
आपकी ये सलाह हमारे व्यूवर्स के लिए बहुत लाभकारी सिद्ध होंगी। हम आशा करते हैं आपका चयन हो। उत्कर्ष क्लासेस की ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं मैम।